हर एक इंसान का जो जीवन है ना, वह एक खेल है। आप सभी को पता है, एक ना एक दिन हम सभी को यहां से जाना है, लेकिन तय आपको आज यह करना है कि आप खेल खेलना चाहते हैं या खिलाड़ी बनना चाहते हैं, ठीक है। और आज कवर करेंगे हम सभी 20 जुलाई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। क्लास रोज सुबह में साढ़े चार बजे आप सभी का चलता है। अगर आप रेलवे, एसएससी, बैंक या किसी भी स्टेट एग्जाम का तैयारी करते हैं या फिर टीचर का, तो सारे करंट अफेयर काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जो भी चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपके फोन तक जो है वो मिलता रहे। और इसका पूरा का पूरा जो pdf है आप सभी को टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दिया जाएगा। टेलीग्राम का लिंक है आप सभी का सक्सेस KEY98, जहां से आप सभी pdf वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf का लिंक दिया गया है, वहां से भी आप सभी जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में निधन होने वाले अमोदू गोन कुलीबेल किस देश के प्रधानमंत्री थे, ये आपको बताना है। और ये प्रधानमंत्री थे आपके आइवरी कोस्ट के, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अभी इनका हार्ट सर्जरी की वजह से जो है वो फिलहाल फिलहाल में निधन हो गया था। और एक बात, आइवरी कोस्ट का जो कैपिटल है, जो राजधानी है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है आपका यामुसुक्रो, ठीक है। और वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? तो वेस्ट अफ्रीकन CFA फ्रैंक। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश के वैज्ञानिक ने कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई लड़ने में जितने भी कचड़े होते हैं ना, उसको परिवर्तित कर कर इथेनॉल बनाकर सैनिटाइजर के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। अब यहां पर एक बहुत अच्छा रिसर्च किया गया है कि जितने भी कचड़े होते हैं अब उसका इस्तेमाल कर कर जो है वो एथेनॉल बनाया जाएगा और उससे बनाया जाएगा आपका हैंड सेट सैनिटाइजर, ठीक है। और ये कहां पर खोज किया गया है? तो इजराइल में, ऑप्शन नंबर आपका डी। और इजराइल के बारे में अगर बात करूं तो इजराइल का राजधानी क्या है? जेरूसलम। और इजराइल का मुद्रा क्या है? तो इजरायली शकील। और इजराइल के जो राष्ट्रपति है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका रूबेन रिवलिन। और वहां के प्रधानमंत्री तो बहुत चर्चित रहे आजकल न्यूज में, तो उनका नाम तो सभी को पता है, बेंजामिन नेतन्याहू, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि कोविड नाइनटीन संकट के बीच भारतीय जो एसएमई है यानी स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज, यानी जितने भी छोटे उद्योग हैं ना, उनको मदद करने के लिए जो मास्टर कार्ड कंपनी है उनके द्वारा किए जाने वाले निवेश जो है वो कितना है। यानी जितने भी छोटे-छोटे उद्योग हैं ना, स्मॉल मीडियम एंड इंटरप्राइज, उसमें मास्टर कार्ड के द्वारा निवेश किया जाएगा ताकि छोटे व्यापारी को जो है वो सहायता हो पाए। तो मास्टर कार्ड ने कितने रुपए निवेश करने का घोषणा किया है? तो 250 करोड़, ऑप्शन नंबर आपका सी। और एक बात, मास्टर कार्ड के सीईओ का नाम क्या है? अजय पाल सिंह बंगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इफ इट बिल्ड्स, यह पुस्तक जारी किया जाएगा जुलाई के महीने में, इसके लेखक कौन है यह आपको बताना है। किताब का जो शुरुआती पन्ना होता है, पेज होता है, उसके कवर पिक भी आप यहां पर देख पा रहे हैं और राइटर का नाम भी लिखा गया है। क्या नाम है? स्टीफन किंग। यानी कि सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अब थोड़ा इस किताब के बारे में पढ़ लेते हैं, ये किताब किसके ऊपर है। स्टीफन किंग, किंग के द्वारा यह लिखी गई चार कहानियों का जो है वो संग्रह है यह किताब। इस किताब में जो है ये चार कहानियों का जो है वो विमोचन किया गया है। यह पुस्तक जो है वो भारत में लॉन्च किया जाएगा कौन से प्रकाशन के द्वारा, तो यह भी याद रखिएगा हेजेट इंडिया, देख पा रहे हैं ना, हेजेट इंडिया जो प्रकाशन है इनके द्वारा यह किताब भारत में जो है वो प्रकाशित किया जाएगा। इस बुक की कहानी जो है अल्बर्ट मैकट्रेड मिडिल स्कूल के पास रखे बम पर केंद्र है और यह उनकी ना जो स्टीफन किंग है इनके द्वारा एक फिल्म बनाई गई थी जिसका नाम क्या था, द आउटसाइडर। वो उसकी अगली कड़ी को जोड़ता है यह किताब। याद रखिएगा यह क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। हालांकि यह पुस्तक के बारे में अगर बात करूं तो यह पुस्तक अमेरिका में अप्रैल के महीने में ही लॉन्च किया, लॉन्च कर दिया गया था, लेकिन ये इतने पॉपुलर राइटर है कि इनका यह किताब जो है वो भारत में हेजेट इंडिया के द्वारा जुलाई के महीने में जो है वो प्रकाशित किया जाएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने दूध डेयरी उत्पादों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए एक अभियान शुरू किया है? ठीक है, क्वेश्चन को पहले समझ जाओ। जितने भी प्रोडक्ट बनते हैं दूध वगैरह से, अब देखो मिलावट वगैरह बहुत चल रहा है आज के देश में, आप सभी को पता है, कोई बात छुपा नहीं है। तो अब राजस्थान के राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है कि अगर जितने भी इतने बड़े-बड़े केंद्र हैं जहां पर दूध से हर एक सामान बनता है, वहां पर कोई भी जो स्पेशलिस्ट टीम होती है जो जांच करती है वो कभी भी पहुंच सकती है। इस अभियान को चलाया जा रहा है ताकि जो मिलावट है वो कम से कम हो सके। ठीक है, और एक बात, ये जो अभियान चलाया जा रहा है इसका नाम क्या दिया गया है? तो इस अभियान का नाम दिया गया है प्योर फॉर श्योर। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। और राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और राज्यपाल कलराज मिश्रा। और एक बात, राजस्थान हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम क्या है? इंद्रजीत महंती। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा पुलिस स्टेशन भारत का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन में से एक रूप में आ, जो है वो टॉप पर रहा है? यानी इंडिया का कौन सा पुलिस स्टेशन है जो रैंकिंग में नंबर वन पर रहा है, यह आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। और उस स्टेशन का नाम है आपका नौदौन पुलिस स्टेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी। और ये कहां पर पड़ता है? तो यह पड़ता है आपका हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश का हमीरपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर यह जो है पुलिस स्टेशन पड़ता है। और ध्यान से सुनना, आज का क्वेश्चन जो है ना, पहला प्रश्न आप सभी के लिए यहीं से निकल कर आ रहा है कि हिमाचल प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है, वहां का राजधानी क्या है। और एक बात, हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है, यह भी आपको कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है वो इकसठ वर्षों के बाद क्या खोजा गया है? यप्तिमा वाटसोनी तितली की प्रजाति को जो है वो खोजा गया है। एक प्रकार की तितली जो इकसठ साल के बाद दिखी गई है दोबारा। और यह खोजा कहां पर गया? त्रिपुरा में। त्रिपुरा में एक गांव है, उस गांव का नाम क्या है? तो उस गांव का नाम है आपका फुलडुंगसी, ठीक है। जो कहां पर पड़ता है यह गांव? तो जम्पुई पहाड़ के पास। याद रखिएगा, एग्जाम में कभी-कभी पूछ दे कि जम्पुई पहाड़ कहां पर है, तो आप क्या बोलेंगे? त्रिपुरा में है। आप देख पा रहे हैं ना ये तितली को, यही वो तितली है जो इकसठ साल के बाद खोजा गया है त्रिपुरा में, ठीक है। और त्रिपुरा का राजधानी क्या है? अगरतला। मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव और वहां के राज्यपाल कौन है? रमेश बैस। और एक बात, वहां के जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम क्या है? तो अखिल अब्दुल हमीद कुरैशी, ठीक है। और क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप सभी जरूर करिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक बात, हो सके तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अभी अपने भाई बहन से, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो जुड़ सके चैनल के साथ। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन म्यूचुअल फंड पर सेबी सलाहकार समिति का प्रमुख होगा? आपको बताना है। म्यूचुअल फंड जो है ना, उसका जो सेबी के द्वारा जो एक सलाहकार समिति बनाया गया है उसका हेड कौन होगा म्यूचुअल फंड के मामले के लिए? तो उनका नाम है उषा थ्रोट, ऑप्शन नंबर आपका सी, जो फोटो में आपको दिखाई दे रही है इन्हीं का नाम है क्या? उषा थोरात। और एक बात, ये आप चीज जरूर याद रखना, सेबी के बारे में बार बार एग्जाम में पूछता है। सेबी का गठन कब हुआ था? 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को। सेबी का अध्यक्ष कौन है? अजय त्यागी। और हेडक्वार्टर तो वो है आपका मुंबई में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसे क्रिसिल, अब ये क्रिसिल क्या है भैया? जैसे मूडीज है, क्रिसिल है, इंडिया रेटिंग्स है, जो जीडीपी को लेकर टाइम टाइम पर जो है वो अपना अनुमान लगाया करता है। यह एक प्रकार का एजेंसी है। इनके अतिरिक्त निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है क्रिसिल का, यह आपको बताना है। तो ये जो महिला आपको दिखाई दे रही है ना, इनका नाम क्या है? श्यामला गोपीनाथ। इनको जो है वो क्रिसिल का एडिशनल डायरेक्टर जो है वो बनाया गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, संयुक्त राष्ट्र ने नूर वली मसूद को वैश्विक आतंकवादी के रूप में घोषित कर दिया गया है। वह किस आतंक आतंकी समूह के जो है वो प्रमुख है, यह आपको बताना है। तो तहरीक ए तालिबान पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर यानी कि ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, राष्ट्र तिथि दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? यह राष्ट्र तिथि हो गया है, यहां पर राष्ट्रीय मून डे होगा, ठीक है। यह किस तारीख को मनाया जाता है? मैं टेलीग्राम में यह बिल्कुल सही कर दूंगा, डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम pdf में, ठीक है। और आप सभी को मैं बता दूं, नेशनल मून डे जो है यह मनाया जाता है आप सभी का 22 जुलाई को। आप सभी को पता होगा जो नील आर्मस्ट्रांग है, जो वैज्ञानिक साइंटिस्ट, वो 22 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को ही जो है वो चांद पर कदम रखे थे। आपको जो पिक में दिखाई दे रहा है ना, यही है आपके नील आर्मस्ट्रांग, ये तो सभी को पता होगा। और ये भी पता होगा 22 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को इन्होंने पहली बार चांद पर जो है वो पैर रखा था और ये पहले इंसान थे, इसीलिए 22 जुलाई को मनाया जाता है नेशनल मून डे, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 20 जुलाई का। इसका पूरा pdf download कर लीजिएगा टेलीग्राम से, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि कोई भी क्लास का अपडेट आप सभी के पास मिस ना हो। और एक बात बोलूंगा, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो हमारा एप्लीकेशन सक्सेस KEY98 को डाउनलोड करने के बाद गूगल के प्ले स्टोर से आप रेलवे, एसएससी या फिर बैंक का एग्जाम दे सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में अपने फोन के ऊपर, और वहां से एक साल वाला पैकेज भी ले सकते हैं जो आपको मात्र 349 में मिल जाएगा। पूरे साल भर जो जो एग्जाम आएगा हर एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है आपको दिया जाएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।